आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक शख्स को देख रहे होंगे। ये भारतीय जनता पार्टी के लोकसभा के सदस्य हैं और वर्तमान में भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष भी हैं। अभी चर्चा में इसलिए बने हुए हैं क्योंकि आप देखिए हमारी महिला पहलवानों ने इन पर यौन शोषण, मानसिक प्रताड़ना और आप देखिए परेशान करने का और डराने धमकाने का आरोप लगाया है और इन पर एफआईआर भी हुई है। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। इनका पारिवारिक बैकग्राउंड किस तरह का रहा, इनका पॉलिटिकल सफर किस तरह से रहा है, इनसे जुड़े हुए विवाद भी हैं, उन विवादों पर भी हम लोग बात करेंगे। कुछ और पिक्चर हैं आप देखिए, और अभी देख रहे हैं कि जंतर मंतर पर पहलवान धरना प्रदर्शन भी कर रहे हैं इन्हीं के खिलाफ, और इनका संबंध उत्तर प्रदेश से है। देखिए हमारा प्यारा भारत है और भारत में आप देखेंगे ये उत्तर प्रदेश आपको देखने को मिलेगा, लखनऊ इसकी राजधानी देखने को मिलेगी। और राजनीति की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण भी है उत्तर प्रदेश, क्योंकि विधानसभा में आप देखते हैं 403 सीटें हैं, विधान परिषद में आपकी 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें आपको देखने को मिलेंगी। और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और दिल्ली से लगती है। और अगर, अगर आप लोग प्रधानमंत्रियों की सूची उठा के देखें ना, तो अधिकतर प्रधानमंत्री आपके उत्तर प्रदेश से ही निकल के आए हुए हैं। और इसलिए कहा जाता है कि जो दिल्ली की गद्दी है उसका रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है। बृजभूषण शरण सिंह का जन्म 8 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले के अंतर्गत एक गांव बिस-, बिश्नोहरपुर में हुआ था। पढ़ाई लिखाई इनकी राम मनोहर लोहिया विश्वविद्यालय से हुई थी, लेकिन पहलवानी का शौक उन्होंने बचपन से ही था। और बृजभूषण शरण सिंह उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार लोकसभा चुनाव जीते। अगर आपको लोकसभा सदस्य का चुनाव लड़ना होता है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की सीमा नहीं रखी गई है। और आप देखते हैं कि इनका लोकसभा सदस्य का चुनाव डायरेक्ट जनता मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो मतदाता सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। फिर आप देखिए बृजभूषण सिंह 1999, सन 2004, 2009, 2014 और 2019 का लोकसभा चुनाव भी अलग-अलग संसदीय सीटों से जीते। और वो 2011 से भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष भी हैं, 2011 से। और बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह पर गंभीर आरोप लगे हैं। भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष और ये भाजपा सांसद हैं बृजभूषण शरण सिंह पर। आप देखते हैं कि विनेश फोगाट का दावा है कि लखनऊ नेशनल कैंप में कई कोच महिला रेसलर का इन्होंने शोषण किया है। ठीक है, यौन उत्पीड़न के आरोप भी लगे हैं।
चलिए जांच होगी उसके बाद देखते हैं कि क्या होता है। अगर हम लोग बीजेपी सांसद के थप्पड़ की गूंज, आपने देखा होगा एक बार थप्पड़ की वजह से भी काफी चर्चा में रहे थे। बृजभूषण शरण की सिंह झारखंड की राजधानी रांची में कुछ साल पहले एक पहलवान को थप्पड़ मारने को लेकर सवालों के घेरे में आए थे और रांची में राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियनशिप के वक्त गुस्से में तमतमाए बृजभूषण शरण सिंह ने मंच पर ही युवा पहलवान को थप्पड़ जड़ दिया था और युवा पहलवान को थप्पड़ जड़ने का वीडियो भी जमकर वायरल भी हुआ था उस समय। आपने देखा होगा राज ठाकरे, जो आप देखते हैं कि महाराष्ट्र के हैं, उन्हें अयोध्या आना था और इन्होंने अयोध्या में घुसने नहीं देने की बात कही थी। उसके बाद राज ठाकरे आए ही नहीं थे। तो महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना प्रमुख राज ठाकरे ने पिछले साल अयोध्या दौरे और रामलील रामलला भगवान श्री राम के दर्शन करने का ऐलान किया था और इसके विरोध में बीजेपी सांसद ने खुलेआम बयान दिया, उन्हें अयोध्या में घुसने नहीं देने की धमकी दी थी और अयोध्या में पोस्टर भी चर्चा में रहे थे। मनसे की महाराष्ट्र में उत्तर भारतीयों के विरोध को लेकर इन्होंने, जो आप देखते हैं बृजभूषण सिंह हैं, इन्होंने ये घोषणा की थी। और ऐसा कहा जाता है कि जो राज ठाकरे हैं ये उत्तर भारतीयों, आप देखिए उत्तर प्रदेश के और बिहार के लोगों से काफी भेदभाव करते हैं। कई बार इन्होंने पाला भी बदला, बृजभूषण शरण सिंह राजनीति पाली भी बदल चुके। पहलवानी सियासी में आए बृजभूषण सिंह 1988 में भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए थे। फिर आप देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे में लोकसभा चुनाव जीता, फिर टिकट को लेकर हुए विवाद में पार्टी इन्होंने छोड़ दी थी। फिर 2009 में समाजवादी टिकट पर कैसरगंज लोकसभा से सांसद चुने गए थे। फिर आप देखेंगे कि फिर इन्होंने बाद में बीजेपी 2014 में ज्वाइन कर ली थी। एक आप देखते हैं कि विवादित ढांचा गिराने के मामले में सीबीआई ने बनाया था इन्हें आरोपी। ये बात हो रही राम मंदिर बाबरी मस्जिद की अयोध्या मामले की। बृजभूषण शरण सिंह यूं तो उन्नीस सौ इक्यानवे में आनंद सिंह के खिलाफ चुनाव लड़े और पहली बार सांसद चुने गए थे। एक लाख तेरह हजार तेरह हजार वोटों से हुई उनकी जीत गोंडा लोकसभा के लिए इतिहास थी। और उसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे में विवादित ढांचा गिराया गया तो लाल कृष्ण आडवाणी समेत 40 लोगों को आरोपी बनाया गया था। उसमें आप देखिए ब्रज भी बृजभूषण सिंह भी शामिल थे और सीबीआई ने सबसे पहले उन्हीं को गिरफ्तार किया था। सीबीआई यानी कि सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की बात हो रही है। एक अप्रैल उन्नीस में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और इसी बीच राजनीतिक षड्यंत्रों की वजह से उन्हें उन्नीस सौ छियानवे में टाडा के तहत दिल्ली तिहाड़ जेल में भी शिफ्ट कर दिया गया था। आरोप बहुत बड़ा था। उन्नीस सौ बानवे में मुंबई के जेजे हॉस्पिटल शूटआउट में पूर्व केंद्रीय मंत्री कल्पनाथ राय और बृजभूषण को आरोपी बनाया गया था।
और आप देखिए पुलिस के मुताबिक जेजे हॉस्पिटल में अंडरवर्ल्ड डॉन अरुण गवली के जिस शूटर को मारा गया था वो दाऊद के बहनोई का हत्यारा था और दाऊद ने बदल, बदला लेने के लिए डॉन सुभाष ठाकुर और विजय सिंह को भेजा था। और कल्पनाथ राय और बृजभूषण सिंह पर ये आरोप लगा था कि उन्होंने दाऊद के भेजे गए शूटर्स की मदद की थी। हालांकि इस संगीन आरोप में बृजभूषण सिंह को क्लीन चिट भी मिली थी और उसके बाद उन्होंने एक बार फिर राजनीति में अपने बाहुबल का दमखम दिखाना शुरू किया था। ये अखाड़े से राजनीति की रणभूति, रणभूमि की बात करें तो कहते हैं कि बृजभूषण सिंह दबंगई का रंग 50 किलोमीटर दूर तक इनका फैला हुआ था। जब वो टाड़ा के तहत जेल में बंद थे तब उनकी पत्नी केतकी सिंह ने बीजेपी के टिकट पर गोंडा लोकसभा चुनाव से सीट से चुनाव लड़ा था और उन्होंने कांग्रेस के आनंद सिंह को अस्सी हजार वोटों के बड़े अंतर से हराकर सबको चौंका दिया था। यानी कि जेल में होने के बाद भी चुनाव जीत गए थे। और बीजेपी को अंदाजा हो चुका था कि बलरामपुर सीट को अगर वापस पाना है तो बृजभूषण सिंह पर दाव लगाना होगा। फिर आप देखिए उन्नीस सौ निन्यानवे में पार्टी ने बलरामपुर लोकसभा से उन्हें प्रत्याशी बनाया था। और कहते हैं कि इनके जिले के आसपास दो चार जिलों में इनका अच्छा पकड़ है, इसलिए आप देखते हैं कि राजनीति में काफी इनकी वर्चस्व है। लगातार दो बार से बलराम लोकसभा जीतने वाले समाजवादी पार्टी के बाहुबली नेता रिजवान जहीर को बृजभूषण सिंह ने हरा दिया था और दो हज़ार चार में एक बार फिर बलरामपुर लोकसभा पर वो विजयी रहे और ये भारतीय जनता पार्टी के एक बाहुबली नेता का उदय था और जिसने पहलवानों के अखाड़ों से लेकर सियासी रणभूमि तक अपनी ताकत का एहसास कराया। पहलवानी से लेकर भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष तक और बीजेपी से लेकर समाजवादी पार्टी तक बाहुबली नेता बृजभूषण सिंह हर बार खुद को सियासी दुनिया का बाहुबली साबित कर किया है इन्होंने। और उनकी जिंदगी के शुरुआती दिनों में एक भूचाल भी आ गया था। ये क्या था? पारिवारिक दुश्मनी में तोड़ दिया था इनका घर। कहते हैं कि चार भाइयों की मृत्यु के बाद वो बहुत डर गए थे। कौन? बृजभूषण शरण सिंह। हर वक्त एक अनजाना सा डर और असुरक्षा की भावना रहती थी और रिश्तेदारों को लगा कि बृजभूषण सिंह अकेले, लगभग अकेले हैं। उन पर स्कूल जाते वक्त कई बार हमले भी करवाए गए और घर वालों ने उन्हें पढ़ने के लिए मामा के घर भेज दिया और इसी दोबारा सोलह साल की उम्र में उनका पैतृक घर पारिवारिक दुश्मनी में गिरा दिया गया था। इस घटना के कुछ साल बाद बृजभूषण सिंह ने स्कूल की पढ़ाई पूरी की और आगे पढ़ाई के लिए एक बार फिर अपने गांव लौट आते हैं। गांव आने के बाद एक दिन जब वो कॉलेज गए तो एक घटना से उनका पूरा जीवन कहते हैं बदल दिया। गांव की गर्मी की छुट्टियों का वक्त था और बृजभूषण सिंह अपने गांव के पास वाले कॉलेज जा रहे थे। रास्ते में कुछ लड़कियों के साथ छेड़छाड़ी हो रही थी और कहते हैं कि बृजभूषण सिंह विरोध किया इन्होंने और मंचलों से भिड़ गए और इस घटना ने उन्हें छात्र नेता के तौर पर स्थापित करना शुरू कर दिया। पहलवानों वाली कद काठी के बृजभूषण को कुछ ही समय में युवाओं का भरपूर साथ मिला और उन्नीस सौ उन्यासी में उन्होंने रिकॉर्ड मतों के साथ छात्र संघ का चुनाव जीता। यहीं से शुरू होता है छात्र नेता बृजभूषण सिंह के बाहुबली नेता बनने का सिलसिला।
फिर आप देखिए मंदिर आंदोलन में भी सक्रिय रहे। 1980 के दौरान दौर में पूर्वांचल के आठ दस जिलों के युवा युवा के नेता के तौर पर उनका नाम गूंजता था। कुश्ती, दंगल, दौड़ हो या घुड़सवारी हो, गांव-गांव में युवा उनके नाम पर जीत की शर्त लगाते रहते थे। उन्नीस सौ सतासी में गन्ना समिति के चेयरमैन का चुनाव लड़ा और पहली बार में ही ये जीत जाते हैं। इसके बाद उन्होंने बाद अपनी राजनीतिक गुरु की सलाह पर उन्होंने लोकसभा चुनाव में जनता दल की मदद की। फिर आप देखो उन्नीस सौ अट्ठासी के दौरान वो पहली बार बीजेपी के संपर्क में आए और हिंदूवादी नेता की छवि के तौर पर खुद को स्थापित करने लगे। और बीजेपी के करीब आने के बाद बृजभूषण सिंह ने पहली बार विधान परिषद यानी कि एमएलसी का चुनाव लड़ा, लेकिन कहते हैं कि वो चौदह वोट से ये चुनाव हार गए थे। हालांकि इस हार के बाद वो कमजोर नहीं पड़े, बल्कि लोकप्रिय होते चले गए, क्योंकि सामने राम जन्मभूमि आंदोलन जोड़ पकड़ रहा था। गोंडा के साथ साथ अयोध्या में भी साधु संतों के करीबी माने जाते हैं। महंत रामचंद्र परमहंस, रामचंद्र परमहंस, महंत नित्य गोपाल दास, हनुमानगढ़ी के स्वामी धर्मदास समेत तमाम संतों का आशीर्वाद लेकर वो मंदिर आंदोलन में भी सक्रिय हो गए थे। यहाँ उन्हें लाल कृष्ण आडवाणी जैसे दिग्गज नेता की छत्र छाया मिली। और आप देखेंगे कि आडवा, आडवाणी की रामरथ यात्रा को जब बिहार में रोककर उन्हें गिरफ्तार किया गया था तो उसी समय फैजाबाद प्रशासन ने बृजभूषण सिंह को एक महीने के लिए जेल में भी बंद कर दिया था। आडवाणी जब जेल से छूटे तो उन्होंने पहली यात्रा अयोध्या से शुरू की और उसमें गोंडा से फैजाबाद, फैजाबाद से अयोध्या घाट और अयोध्या से लखनऊ तक वो आडवाणी के सारथी बनकर यात्रा के दौरान साथ रहे थे। और बृजभूषण शरण सिंह ने लाल कृष्ण आडवाणी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर राम मंदिर आंदोलन को भी संभाला था, उसमें भी रहे थे। मायावती के विरोध में भी उतरे। मायावती आप देखते हैं उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री हैं। बृजभूषण शरण सिंह उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार सांसद बनने के बाद उन्नीस सौ निन्यानवे से लगातार चुनाव जीतते रहे हैं और इसके पीछे उनकी दबंगी वाली छवि और आक्रामक सियासी अंदाज की बड़ी भूमिका मानी जाती है। एक ऐसी ही चर्चित घटना है जब वो गोंडा का नाम बदलने के मुद्दे पर तत्कालीन मुख्यमंत्री मायावती से भिड़ गए थे और दो हज़ार चार में मायावती ने गोंडा का नाम बदलकर लोक नारायण जयप्रकाश नारायण रख, नगर रखने की घोषणा कर दी थी। लेकिन बृजभूषण सिंह ने भारी जनसैलाब के बीच उनका विरोध किया था और तत्काल उसी सभा में मुख्यमंत्री मायावती ने अपना विरोध दर्ज कराया और एक जन आंदोलन तैयार किया था। और आप देखते हैं कि मामला प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी तक पहुंचा था। तब बृजभूषण सिंह की अपील पर पीएम अटल ने मायावती को घोषणा वापस लेने के लिए कहा था और आखिरकार गोंडा का नाम नहीं बदला गया था। लेकिन राजनीतिक वर्चस्व की इस लड़ाई को जीतने के बाद बृजभूषण सिंह को बीजेपी से अलग होना पड़ा। कहते हैं कि बीजेपी के कुछ नेता बृजभूषण सिंह के वर्चस्व को देखकर नाराज थे, क्योंकि जयप्रकाश नारायण को आप देखते हैं कि काफी बीजेपी के नेता भी मानते हैं। क्योंकि गोंडा का नाम बदलने का जो ऐलान मायावती ने किया था, उस मुहिम के पीछे बीजेपी से जुड़े कुछ नेताओं का हाथ था और इसी बात को लेकर बीजेपी और बृजभूषण सिंह के बीच मतभेद और मनभेद तक पहुंच गया था और उन्हें दो हज़ार नौ में पार्टी छोड़नी पड़ी थी।
कई मुकदमे भी दर्ज हैं। उन्होंने समाजवादी पार्टी का दामन थामा और कैसरगंज लोकसभा से चुनाव भी लड़ा और कहते हैं कि इस चुनाव में तिरसठ हजार वोटों के अंतर से जीते थे। और पार्टी भले ही बदल गई हो, लेकिन बृजभूषण सिंह का सियासी कद, उनके बाहुबल का असर कम नहीं हुआ था और तिरसठ हजार वोट जीतकर संसद पहुंचे थे। लेकिन समाजवादी पार्टी के साथ उनके वैचारिक मतभेद बहुत जल्दी शुरू हो गए थे और लिहाजा 2014 के लोकसभा चुनाव से करीब छह महीने पहले मुलायम और अखिलेश यादव का साथ छोड़कर वो दोबारा भारतीय जनता पार्टी बीजेपी में शामिल हो गए थे। उन्होंने एक बार फिर कैसरगंज से चुनाव लड़ा और तिहत्तर हजार वोटों की भारी अंतर से विजय हुए थे। तो इस तरह से आप देखेंगे उनके बृजभूषण शरण सिंह का बाहुबलने का बाहुबली बनने का सफर कई तरह के गंभीर आरोपों, तमाम तरह के विवादित मामलों से होकर गुजरता है। उन पर आईपीसी की चार गंभीर और सात कम गंभीर धाराओं में केस भी दर्ज किए गए हैं। हालांकि सजा किसी भी मामले में नहीं हुई। उन्नीस सौ इक्यानवे से 2019 तक उन्होंने छह बार लोकसभा चुनाव जीत हासिल की है और सियासत में दबंग छवि के अलावा उनका एक अंदाजा भी है जिसकी वजह से वो कई बार सुर्खियों में भी रहते हैं। उन्हें लेखन, गायन, साहित्य से विशेष लगाव भी है। वो अपने भाषण में अक्सर गीत, कविताएं भी सुनाते रहते हैं। और आप देखते हैं कि कहते हैं कि 50 से ज़्यादा इन पर केस दर्ज हैं। गोंडा, बलरामपुर आसपास के जिलों में बृजभूषण शरण सिंह के दर्जनों इंटर कॉलेज, डिग्री कॉलेज, शिक्षण संस्थान भी हैं। और वो कहते हैं कि शिक्षित समाज उनका सपना है, जबकि विरोधी कहते हैं कि गोंडा और आसपास के जिलों में उन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में एक छत्र राज स्थापित कर लिया है। हालांकि सच यह है कि वीआईपी नंबर वाली महंगी गाड़ियां बृजभूषण सिंह के बाहुबली वाले अंदाज की गवाही देती हैं और उनकी ज़्यादातर गाड़ियों के नंबर 9000 हैं। उनके काफिले में शामिल कारों की कीमत मॉडल पर गौर करें तो आप देखिए टोयोटा लैंड क्रूजर जिसकी कीमत एक दशमलव इकतालीस करोड़ रुपए है, टोयोटा फॉर्च्यूनर जिसकी कीमत 40 लाख रुपए है, टाटा सफारी जिसकी कीमत 16 लाख रुपए। इस तरह की कई गाड़ियां देखने को मिलेंगी। और आप देखते हैं कि 4 मई 2019 को बीजेपी की उम्मीदवार के तौर पर उन्होंने बसपा सुप्रीमो मायावती पर विवादित बयान दिया था। और जब उनसे सवाल पूछा गया कि ऐसा क्यों कहा तो जवाब दिया कि मायावती ने एक रैली में उन्हें गुंडा और आतंकवादी बताया था। और आप देखते हैं कि लिहाजा मैंने उन्हें जवाब दिया है। और इससे पहले 24 जून 2018 को उन्होंने कह दिया था कि कांग्रेस आतंकवादी पैदा करती है और उन्होंने जम्मू कश्मीर के ने, कांग्रेस नेता सैफुद्दीन सोच पर पलटवार किया था और ओबीसी आजम खान समेत तमाम नेताओं को लेकर भी वो तीखे बयान दे चुके हैं। बाहुबली बृजभूषण शरण सिंह हिंदूवादी छवि के नेता हैं और वो उस खुद को उस भूमिका में बरकरार भी रखने के लिए अपने अपने अंदाज ए बयां भी का सहारा लेते रहते हैं। विरोधी उन्हें शिक्षा माफिया भी कहते हैं, तो कई लोग उन्हें दबंगई के दम पर चुनाव जीतने वाला बाहुबली भी कहते हैं। और वे देखिए, विवादित ढांचा के मामले में 28 साल बाद 30 सितंबर 2020 को सांसद बृजभूषण सिंह बरी हो गए। देश के सबसे विवादित और चर्चित लंबे समय तक चलने वाले मुकदमे में जब वो बरी हुए तो समर्थकों ने जश्न मनाया था। तमाम आरोपों, विवादों, जेल यात्रा के बावजूद वो चुनाव जीतते रहे हैं और उनके नाम पर उनका परिवार भी राजनीतिक रसूख हासिल करता रहा है। पत्नी सांसद बनी, बेटा विधायक है। अभी समाज में उनकी सक्रियता अक्सर दिखी देखी जाती है, लेकिन ये सच है कि बृजभूषण शरण सिंह अपने राजनीतिक सफर में सिर्फ नेता नहीं बल्कि बाहुबली के तौर पर भी पहचाने जाते हैं। तो एक शॉर्ट कहानी आप लोग कह सकते हैं, शॉर्ट biography कह सकते हैं, यह है बृजभूषण शरण सिंह की। और किसी के बारे में बात करनी हो तो आप लोग बता सकते हैं, ठीक है।